दी पिछले हफ्ते आपने जो रेमेडी बताया था ना, उसके जितने इंग्रेडिएंट्स आपने बताया है कोई भी इंग्रेडिएंट मुझे नहीं मिल रहा है। दी कोई आसान सा रेमेडी बताओ ना, दी ऐसा कोई रेमेडी बताओ जिससे मुझे झट से सारे हेयर फॉल से एकदम मुक्ति मिल जाए। तो गाइज आज के वीडियो में और एक रेमेडी लेकर मैं आप सभी लोगों के सामने हाजिर हूँ और आज के वीडियो में फिर से और एक हेयर ग्रोथ और Hair Regrowth का रेमेडी लेकर आई हूँ। अगर आपके बालों में ड्राइनेस का प्रॉब्लम है, फ्रीजनेस का प्रॉब्लम है, फ्रीजी बालों की वजह से बहुत ज़्यादा टैंगल बन रहा है, उसकी वजह से हेयर फॉल हो रहा है, बाल बढ़ नहीं रहे हैं, बालों में कोई शाइन नहीं है, बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है और आपके बाल ग्रो नहीं कर रहे हैं, उस केस में आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। चलिए शुरू करते हैं आज का और एक हेयर केयर का video. Hello everyone, welcome to my channel Shinny Roops. मेरा नाम रूपा है, स्वागत है आप लोगों का यहाँ पे। गाइज यहाँ पे मैं skin care, hair care, makeup, product reviews के बहुत सारे वीडियोस अपलोड करती हूँ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे है सब्सक्राइब बटन, उसको प्रेस करके आप इस चैनल के सब्सक्राइबर बन सकते हो। तो चलिए और एक रेमेडी मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ और ये हेयर ग्रोथ, Hair Regrowth के साथ साथ डैंड्रफ को दूर करेगा, आपके बालों में शाइन लाएगा, बालों को मैनेजेबल बनाएगा, स्मूथ बनाएगा और स्ट्रेट भी बनाएगा। लेकिन इसके लिए आपको इस रेमेडी को ट्राई करना पड़ेगा। अब ट्राई कैसे करना है, हफ्ते में 2 बार आपको इसको लगाना है। हफ्ते के बीच में एक बार लगाइए, फिर हफ्ते के एंड में जाकर एक बार लगाइए। और ये मेरे मेल और फीमेल दोनों व्यूअर ही ट्राई करें। और जो मेरे व्यूअर्स थोड़े से एजेड है, 60 के ऊपर जिनका एज हो गया है, वो भी इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके इंग्रेडिएंट्स को मैं आप लोगों को बताती हूँ। इंग्रेडिएंट्स को बताने से पहले आप लोगों को मैं ये बता दूं, यहाँ पे मैं सारे डस्ट प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन अगर आपके पास ये सारे प्रोडक्ट्स जो मैं बताने वाली हूँ ये फ्रेश अवेलेबल है तो आप फ्रेश भी ले सकते हो। वैसे फ्रेश का जो इफेक्ट है वो ज़्यादा तगड़ा होता है डस्ट के मुकाबले। तो यहाँ पे सबसे पहला जिस इंग्रेडिएंट को मैं इस लिस्ट में ऐड करने वाली हूँ वो है मेथी। सर्दियों का मौसम है और इस मौसम में हम मेथी को अप्लाई ना करें अपने बालों से ड्राइनेस को दूर करने के लिए, ऐसा तो नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने मेथी का पाउडर लिया है लगभग 2 चम्मच। इस रेमेडी को आप अपने पूरे स्कैल्प में लगाइए। लगाने के बाद अगर आपको लगता है कि मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई और टैंगल हो रहे हैं, उस केस में आप इसको अपने बालों में भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे लगभग 2 चम्मच मेथी को मैंने ले लिया है। अब इसके साथ मैं दूसरा एक इंग्रेडिएंट मिलाने वाली हूँ जो हेयर ग्रोथ और Hair Regrowth के लिए अच्छा काम करता है, वो है भृंगराज का पाउडर। तो आप अगर भृंगराज का पाउडर ले रहे हो अच्छा है, लेकिन अगर आपके पास कच्चा भृंगराज है एकदम फ्रेश, उसका रस निकाल लीजिए और 2 चम्मच रस आप इसके साथ ऐड कर लीजिए। ये भी काम करेगा, बहुत अच्छा काम करेगा। और इसके साथ जो तीसरा इंग्रेडिएंट हम यहाँ पे मिलाने वाले हैं वो है शहद। सर्दियों के मौसम में मैं थोड़ा सा ज़्यादा शहद अप्लाई करना पसंद करती हूँ, इससे बाल मैनेजेबल और मॉइस्चराइज रहते हैं और बालों में टैंगल बहुत कम बनता है। आपके बाल बहुत अच्छे तरीके से कंडीशन भी होते हैं अगर आप शहद का इस्तेमाल करते हो तो।
तो लगभग 1 चम्मच शहद मैंने यहाँ पे ले लिया है। अब इसके साथ और एक चीज़ मैं यहाँ पे मिलाने वाली हूँ, वो है दही। तो खट्टा दही मैंने यहाँ पे मिलाया है। अच्छा, ये वाला दही मैंने घर पे बनाया है। बाहर के दही को थोड़ा सा अवॉइड करें, घर में दही को बनाइए और इसको आप अपने बालों में लगाइए। लेकिन यहाँ पे दही को जो मैंने तैयार किया है वो तैयार थोड़ा सा स्पेशली किया था, नींबू के रस से मैंने तैयार नहीं किया है। मैंने एप्पल साइडर विनेगर 1 चम्मच दूध के अंदर डाल के इसको पूरी रात भर रख दिया था और उसके बाद अगले दिन इसको पूरा मैंने इसके साथ ऐड कर दिया। अब इससे मुझे खट्टा दही भी मिल गया और एप्पल साइडर विनेगर का इफेक्ट भी मिल गया। कभी कभार क्या होता है, अगर हमारे बाल हद से ज़्यादा टैंगल हो जाते हैं उस केस में हम थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर अपने बालों में लगा सकते हैं। ज़्यादा नहीं लगाना है, नहीं तो फिर आपके बाल ड्राई हो जाएंगे। थोड़ा लीजिए, जैसे आधा चम्मच से 1 चम्मच के अंदर, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। अब इन सारी चीज़ों के साथ आपको मिलाना है हल्का गुनगुना गर्म पानी, थोड़ा सा वार्म वाटर, आधा कप से 1 कप के अंदर ही लेना है आपको। अब इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक के इसको लगभग 2 घंटा आपको रख देना है। क्योंकि आपने मेथी को लिया है तो क्या होता है ना कि मेथी सोख होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। मेथी का पाउडर ले लो या फिर कच्चा मेथी जो भी आप लो, वो भीगने में थोड़ा सा टाइम लेता है। अगर आप चाहे तो इसमें कलर ऐड करने के लिए इसके साथ थोड़ा सा हीना भी ले सकते हो, वो आपके बालों में कलर ऐड कर देगा। लेकिन मैंने कलर ऐड करने के लिए हीना का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने ऐसे ही पैक को तैयार किया है। अब इसको तैयार करने के बाद आपको इसको अप्लाई करना है। अब अप्लाई कैसे करना है हर किसी को पता है। सबसे पहले आप अपने बालों को अच्छे से कोम कर लीजिए, कोम करके सेक्शन कर लीजिए। सेक्शन करने के बाद सबसे पहले ये जो hair pack है इसको आपको पूरे बालों में अच्छे से लगाना है। लगाने के बाद जो बचेगा वो आप अपने बालों के निचले हिस्से में लगा लीजिए। अगर आप चाहे तो स्कैल्प में लगाने के बाद पूरे बालों में भी अच्छे से लगा सकते हो। और अगर आप अपने बालों को मॉइस्चराइज करने के लिए इसको लगा रहे हो तो आपको इसको थोड़ा ज़्यादा टाइम रखना पड़ेगा, 25 से 30 मिनट। लेकिन अगर आप इसको सिर्फ अपने स्कैल्प में लगा रहे हो तो 15 मिनट लगाने के बाद आप इसको धो सकते हो। 15-20 मिनट वेट कीजिए और उसके बाद जब ये हल्का हल्का सूख जाएगा उसके बाद हल्के गुनगुने गर्म पानी में आप अपने बालों को अच्छे से टाइम लेकर धीरे धीरे वॉश कर लीजिए। ज़्यादा खींचातानी नहीं करना है क्योंकि मेथी बालों में बहुत ज़्यादा चिपक जाता है। जितना ज़्यादा आप घिसोगे उतना ही हेयर फॉल हो सकता है, तो इसलिए थोड़ा सा पेशेंस लेकर आपको इसको धीरे धीरे वॉश करना है। अब बालों से अच्छे से मेथी का पैक निकाल लेने के बाद अपने बालों को अच्छे तरीके से शैम्पू कर लीजिए। और शैम्पू करने के बाद जब आप सुखाओगे ना उसके बाद आपके बालों का जो इफेक्ट आएगा, जो बालों में जो शाइन आएगा वो पार्लर से बहुत अच्छा होगा। मतलब पार्लर में भी आपको इस तरीके का इफेक्ट नहीं मिलेगा हेयर स्पा करने के बाद। तो यही होता है होममेड चीज़ों का कमाल। हमें पता रहता है कि हम कौन सी चीज़ें अप्लाई कर रहे हैं अपने बालों में और ये हमारे बालों के लिए क्या क्या काम करेगा। तो इस तरीके से आप इस रेमेडी को हफ्ते में 2 बार करके ट्राई कर सकते हो और उसके बाद आपको जो रिजल्ट मिलेगा that is wow. Winter में बालों के ऊपर काम करोगे तो समर में जाकर आपको उसका रिजल्ट भरपूर मिलेगा, देखने को मिलेगा आपके बालों में कि वाओ, इसके जो बाल है ना कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है और शाइनी है, हर कोई नोटिस करेगा।
तो ये था मेरा आज का वीडियो गाइज, एक बहुत ही बेहतरीन हेयर ग्रोथ मास्क का रेसिपी मैंने आप सब लोगों के साथ शेयर किया है। वीडियो कैसा लगा है मुझे जरूर बताना। इस वीडियो से रिलेटेड आपके पास कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, बहुत जल्दी और एक वीडियो लेकर मैं फिर से हाजिर होंगी। तब तक के लिए take care, be safe, bye bye.